दोस्तो आमतोर पर ये माना जाता है कि जंगल में सबसे बहतर शिकारी शेर होते हैं किन्तु जहां तक लकडबगो की बात है तो शिकार करने में इनका मुकाबला शेर भी नहीं कर सकते लकडबगे बेहत बुद्धिमान और तेज तर्रार हमलावर होते हैं हाला कि जंगल में शेर को सम्मान और लकडबगो को हमेशा ही तर्सकार मिलता आया है किन्तु यदि अन्य छोटे मास भक्षियों की नजर से देखा जाए तो लकडबगे बहुत ही अधिक सम्मान के काबिल जानवर है दरसल शेर 93 चीते और लकडबगो जैसे शिकारी खाद शरिंखला में सबसे उंचे स्थान पर है इसका अर्थ ये है कि जब ये शिकारी शिकार करके अपना पेट भर चुके होते हैं तो सियार या गिद जैसे कई अन्य मास खोरों को भी अपना पेट भरने के लिए बचा खुचा मास खाने को मिल जाता है यानि एक तरह से देखा जाए तो छोटे मास बक्षी शेर और लकडबगो जैसे जानवरों के एहसान पर ही अपना जीवन जी रहे हैं लकडबगे बड़े जुंड बना कर रहते हैं अपने जुंड के भोजन की जरूरतों को पूरी करने के लिए ये लगातार शिकार करते हैं शेरों से भी कई गुना अधिक इस तरह से देखा जाए तो ये ना सिर्फ खुद का बलकि अनेकों अन्य जंगली जीवों का भी पेट पाल रहे हैं जिस तरह से खेतों में कोई किसान ट्रेक्टर चला कर अपने साथ साथ अन्य लोगों के लिए भी अन उत्पादित करता है और सम्मान पाता है मेरे ख्याल से लकड भगगे भी जंगली जीवन के लिहास से उतने ही सम्मानित जीव होने चाहिए किन्तु अपनी मोका परस्ति की योजनाओं की वज़े से लकड भगो की छवी दूर्थ शिकारी के तोर पर बनी हुई है ये माना जाता है कि खुद शिकार करने की बज़ाए लकड भगे शिकार को किसी दूसरे शिकारी से चीन लेना कहीं अधिक पसंद करते हैं ये काफी हद तक सच भी है वास्तों में आपके परिवार में जितने अधिक सदस से होंगे उतनी ही अधिक महनत आपको उनके भरन पोशन के लिए करनी होगी किन्तु लकड भगो का परिवार इतना बड़ा होता है कि केवल महनत से बात नहीं बन पाती बलकि इन्हें दूसरे शिकारियों की महनत को कब जाने के लिए भी तैयार रहना पड़ता है लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि ये खुद से शिकार नहीं करते लकड भगों का एक बड़ा जुंड आसानी से भैसों का यहां तक के कभी कबारतों हाथियों का भी शिकार कर लेता है वास्तों में लकड भगे अपने भोजन की 80% व्योस्ता खुद शिकार करके ही करते हैं यहां इस दुन्दली सी वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह से केवल 4 लकड भगे मिलकर एक कम उमर के हाथि को मार रहे हैं वास्तों में जिस शिकार करने में शेर भी विफल हो जाते हैं उस शिकार को लकड भगे आसानी से अंजाम दे देते हैं यहां तक के अनेकों बार शेर तो पहले से मरे हुए हाथि को भी नहीं खा पाते शेरों की बाइट फोर्स करीब 650 PSI ही होती है और हाथि की तवचा इतनी मजबूत होती है कि 650 PSI बाइट फोर्स के दम पर इस तवचा को काटा नहीं जा सकता इसलिए अधिकतर मोकों पर शेर मरे हुए हाथि को छोड़ कर ही चल देते हैं वहीं दूसरी और शेरों से छोटा आकार होने के बावजूद भी लकडभगों की बाइट फोर्स करीब 1100 PSI तक होती है साथी इनके दात भी शेरों की तुलना में कम नुकिले किन्तु बहुत मजबूत होते हैं इसलिए लकडभगों आसानी से हाथियों की तवचा को कुतर कर मुलायम मास तक पहुच जाते हैं एक हाथी इतना बड़ा जानवर है कि इससे लकडभगों के पूरे जुंड का पेट आसानी से भर जाता है बाद में लकडभगों द्वारा काटेगी तोचा वाले हाथी से शेर भी अपना पेट भरते हुए देखे गए हैं यानि हमेशा लकडभगे ही शेरों पर निर्भर नहीं होते बलकि कभी कबार शेरों की भी निर्भरता लकडभगों पर देखी जा सकती है वैसे जहां तक शिकार छीन लेने की बात है तो ऐसी मोका परस्ती भी सिर्फ लकडभगों में ही नहीं होती बलकि मोका मिलने पर शेर भी लकड भगों से शिकार छीन लेते हैं सवाना के जंगलों में तो शेर और लकड भगों के स्टेडी में एक अनोखी बात पता चली ये देखा गया कि लकड भगो की शेरों पर निर्भरता की बज़ाए शेरों की लकड भगो पर निर्भरता कहीं अधिक होती है बहुत बार शेर लकड भगो द्वारा छोड़े गए मांस को खाकर अपना गुजारा करते हैं या लकडभगों के छोटे जुंड से शेरों को शिकार छीनते हुए भी अने को बार देखा गया है। शेरों के अतिरिक लकडभगों का दूसरा सबसे बड़ा दुश्मन तैंदवे को माना जा सकता है। जंगल में आई दिन तैंदवे और लकडभगों के बीच जड़पे होती रहती हैं। हाला कि जब लकडभगे अपने जुंड में एक साथ हो तो इन से टकराने की हिमत ना शेर में होती है और ना ही तैंदवे में। वास्तों एक जुंड के रूप में लकडभगे पृत्वी के सबसे सफल मांसा हरी जानवर माने जा सकते हैं। दोस्तों लकडभगों की सफलता का राज इनकी एक जुटता में ही छुपा हुआ है। येक आदर्श परिवार का बहतरीन उधारन है। शिकार करने के बाद जुंड के समानित सदस्यों और विशेश तोर पर मादाओं को खाने का हक नरों से पहले मिलता है। यहां तक कि गरवती मादाओं या अपने बच्चों को दूद पिला रही मा के भोजन का लकडभगे विशेश तोर से ख्याल रखते हैं। ठीक इसी तरह से सभी लकडभगे मिलकर अपने नन्य शिशो को भी रखवाली करते हैं। इस दूद में पिर्थ्वी पर पाये जाने वाले किसी भी जानवर के दूद से कहीं अधिक प्रोटीन होता है। किन्तु लकडभगो के बच्चे बहुत हद तक विक्सित ही पैदा होते हैं। मादा लकडभगो का परजनन अंग भी नर लकडभगो से ही मिलता जुलता होता है। इस वज़े से इनके लिए शिशु को जर्म देना बहुत ही कष्ट दायक रहता है। साथी कुट्टो और बिल्ली परिवार के पास जहां ठनों की संख्या आठ होती है वहीं लकडभगो के पास सिर्फ दो ठन ही होते हैं। नरो की तुलना में मादा लकडभगो के शरीर में कहीं अधिक टेस्टेस्टेरोन नामक होर्मोन भी पाया जाता है। और मादा नरो की तुलना में कहीं अधिक बड़े आकार की भी होती है। शरीर और परजनन अंगों में ऐसी विभिन्ता के कारण ही लकडभगों को ना कुत्तों के परिवार में गिना जाता है और ना ही बिल्लियों के, बलकि इनके परिवार को हाइनेडाई नाम से एक अलग ही पहचान मिली हुई है, वहीं कुछ वेग्यानिक लकडभगों को कुत् दूद नहीं मिल पाता, इसलिए मादा ये ध्यान रखती है कि किस बच्चे ने दूद पी लिया है और कौन सा बच्चा भुखा है, किन्तु अधिकतर मोकों पर दूद ना मिल पाने के कारण कुल बच्चों में से सबसे कमजोर बच्चा मारा जाता है, बिल्लियों और कुत लकडबग्गे हसने की आवाज खुशी में नहीं निकालते, बलकि इस आवाज का अर्थ है कि लकडबग्गा बेहद ही अधिक चिंता और तनाव में हैं, और किसी लकडबग्गे दोरा ऐसी आवाज निकानने से सबी लकडबग्गे सावधान एम एक जूट हो जाते हैं, ताकि मोजूद खतरे का मिलकर सामना किया जा सके, और साथ मिलकर लकडबग्गे बहुत ही हिंसकता के साथ अपने दुश्मन पर तूट पड़ते हैं, दोस्तो बले ही लकडबग्गों को एक करूर शिकारी माना जाता हो, किन्तो वास्मिकता यही है कि करूरता एक परकार की मानविय अवधारना ही है, देखा जाए तो कोई भी जानवर करूर नहीं कहा जा सकता, फिर बले ही वो किसी भी तरीके से अपना जीवन जीता हो, परकरती के मानकों के अनुसार लकडबग्गा जीवित रहने के लिए कड़ी मेहनत करने वाला जानवर है, इसलिए इसका समा इसलिए यदि मानव अवधारना की बजाए प्राकरतिक अवधारना से देखा जाए तो लकडबग्गे कुरूर नहीं, बलकि धर्ती के सबसे सरेष्ट जानवरों में से एक हैं, और ये भी शेरों की हितरे पारस्तितिकी तंतर का एक आवशक हिस्सा हैं, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद